हलो स्टुरेंट्स वेलकम बैक टू मैं चैनल यॉर चैनल पुने सर की पाइचाला और आज लेके आ गया हूँ क्लास एट से चप्टर नंबर नाइन एलजेब्रिक एक्स्प्रेशन एन आइडेंटिटिटिस की खुबसूरत सी एक्सराइज 9.4 का क्वेश्चन नंबर 2 जो आ लेते हैं पहला सवाल 6,40,000 रूपे के लिए हां हमारे करलोपती में 6,40,000 का यह पहला सवाल मेरे प्यारे बच्चो 5-2X multiplied by 3 plus x तो क्या करना है यहां पर एक बाइनोमियल है दूसरा बाइनोमियल है दोनों बाइनोमियल को मल्टिप्लाइ करना है तो पहले बाइनोमियल की 5 को मल्टिप्लाइ कर दो 3 से 5 थ्रीजा किता होता My इस ही में चलेंगा माइनोस साइन का मल्टिप्लाइ से अट प्लस सो गया माइनस 2 इंटू 3 6 x इंटू 1 x क्लियर माइनस इंटू प्लस हो जाएगा माइनस 2 1 जा 2 और x इंटू x x square क्लियर अब माइनस 2 x square को पहले लिख दो गट्टे क्रम में आप x की पावर को लिख दो और प्लस माइनस कित्ता हो जाखा इन दोनों को solve करने प्लस माइनस like terms को solve करने प्लस माइनस जल्ली बोलो माइनस और 5 में से 6 जाएगा तो माइनस x बचेगा है नभरी पूळ क्यों knowing quantum ग्रेटर नम्मरम्र नम्मर शाएगा और Pues का कित्ता बच जाएगा 15 and that is your product answer, okay? clear? पहले का किया? 5 का multiply, 3 से 5 का multiply, X से sine के सान, फिर sine के सान 2X का multiply और sine के सान थी 2X का multiply, X से पहले 3 से था, ठीक है? इतना लिख लिए, जल्दी छाप लो, दिमाग में भी copy में, second सवाल, बहुत खुबसूरत, इसमें identity इस्तमाल नहीं करेंगे, वैसे तो होगी में नहीं, क्योंकि X प्लस 7Y और 7X माइनस Y, लेकिन इसके बाद वाले जो lecture आने वाले हैं, या फिर इसके बाद जो exercise हम इस्तमाल करेंगे, इस्तमाल करेंगे, अरे start करेंगे, वो जो होगी, वो identities related होगी, तो X प्लस 7Y multiplied by 7X माइनस Y, क्लियर, अब देखो, पहला time उठाना है, और पहले time से multiply करना है, दूसरे binomial का, तो 7 का multiply 7X से, तो कितना हो जागा, 7X square, X का multiply minus, तो minus, X का multiply y से तो X, Y, अब इसी 7Y का multiply किस से होगा, 7X से, तो 7, 7 जा कितना हो जागा, 49, प्लस, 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 7, 7 जा 49, 49, X into Y, XY, प्लस, इंटू, माइनस, माइनस, 7 into 1, 7, Y into Y, Y square, खुबसूर्थी, क्लियर, तो अब XY और ये भी XY, दोनों like terms, इनको solve कर लो, क्या हो जागा, प्लस, माइनस, माइनस, 49 में से 1 जागा, तो कितना बचेगा, 48, 7 X square, प्लस, प्लस, क्यों, प्लस, क्यों, क्योंकि 49 का sign बढ़ा है, sorry, 49 बढ़ा है, 1 से, और sign क्या है, प्लस, और 49 में से 1 जाएगा, तो कितना बचेगा, 48, X, Y, और माइनस, 7 Y square, इसका basic सीख लो, इसका basic कैसे है, मैंने 49, X, Y को कैसे solve किया है, X, Y, माइनस करके, तो इन दोनों में से common निकाला मैंने X, Y, बचा कितना 49, माइनस 1, 49, माइनस 1 कितना बचा 48, और 48 का multiply X, Y से तो आएगा, 48, X, Y, ये basic है, और मेरे ख्याल से यहाँ पर step होने के बाद, ये बनगे आपका product, and this is your answer, दिमाग में भी, कॉपी में भी, चाप लो, clear, इसके बाद हमारा आता है, तीसरा सवाल, और इस तीसरा सवाल को मेरे ख्याल से पॉस्ट करके, आपको ट्राइ करना चाहिए, कॉपी और पेन निकाल लो, नोट्स बनाते रहो, ओके, तीसरा सवाल, a square, plus b, into a plus b square, चेक, whole square नहीं है, b का square है, तो पहले a square का multiply a से, फिर a square का multiply b square, फिर b का multiply a से, फिर b का multiply b square से, खुपसूरती, a square into a, a की power 3, plus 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 plus, a square into b square, a square b square, plus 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 a into b, a b, plus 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 a, b into b square, b की power 3, और मेरे क्याल से इसको आगे solve नहीं कर सकते, क्योंकि इसके बाद कोई और like terms को हम add नहीं कर सकते, जो like terms है ही नहीं, add करने के लिए, clear, इसके बाद हमारा सवाल number 4 था, और इस lecture का आखरी सवाल attempt करने जा रहा हूँ, आप लोग भी attempt करो, pause करो, वीडियो को pause करो, सवाल को solve करो, और फिर comment करो, कि मैंने वीडियो pause किया था, और मेरे दिल मैं आपको दे सकता हूँ comments में, इचलो, ठीक है, बहुत शांदर, खुबसूरत, p square minus q square into 2p plus q, क्या करना है, वही, पहली term उठाना है, पहले binomial से, और दूसी binomial को पहली term से multiply, क्या कर रहे है, पहली term from the first binomial, पहली term from the second binomial is multiplied, okay, p square multiplied by 2p, तो 2 ones are 2, p की power 3 हो जाएगा, plus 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 2, तो है नहीं सर, p into q, तो p square into q, plus minus minus, अब second से multiply है, फिर इसका multiply है, plus minus minus q square into 2p, 2p q square, plus minus minus, sorry, minus plus minus, q square into q, तो जाएगा q की power 3, clear, मेरे ख्याल से इसके बाद इसको हम आगे further solve नहीं कर सकते हैं, this is the product of two binomials, okay, तो I hope आपको lecture समझ में है, lecture समझ में है, तो पसंद आए, पसंद आए, तो like करने का, चैनल में नहीं हो, तो subscribe कर लो, लाल वाल बटन, को square कर दो, cube कर दो, power 4 कर दो, मुझे मतलब नहीं है, like हो जाना चाहिए, click होना चाहिए, और subscribe हो जाना चाहिए, तब तक के लिए पढ़ते रहो, बढ़ते रहो, देखते रहो, पनिस्तर की पार्चाला, जैहिन,